भारत में किस तरह से गांजे, अफीम, हेरोइन और cocaine का व्यापार बढ़ रहा है, शायद इसका जवाब सरकार के पास भी नहीं है, क्योंकि होता तो इसकी मांग तेजी से नहीं बढ़ती। गांव देहात में तो आपने देखा ही होगा, लेकिन अब यह खासकर दिल्ली जैसे मेट्रो शहर में अपने पांव पसार चुका है। नमस्कार, मैं हूं मनीष पांडे और आप देख रहे हैं saral bharat news. आज का विषय नशे को लेकर है। हमारी यंग जनरेशन किस तरह से इस नशे में फंस चुकी है, आज हम उन सभी नशों के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। होली पर जिस भांग को आप ठंडई में मिलाकर पीते हैं, वह और गांजा दोनों एक ही मां के दो बेटे हैं। बस थोड़ा सा अंतर है तो इन दोनों में भांग को जहां हम त्योहार के दिन थोड़ी मस्ती के लिए इस्तेमाल करते हैं, वहीं लोग गांजे को रोजाना नशे के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। गांजे के नशे में आंखें लाल हो जाती हैं, पर इसका सेवन करने वालों के पास इसका भी इलाज होता है। वह अपने पास एक खास किस्म का आई ड्रॉप रखते हैं, जिसके प्रयोग से पल भर में आंखें मोती जैसे चमकने लगती हैं। अगर कोई गांजा पीने पर सवाल उठाए तो इनके बहाने तो सुनकर आप सच में सोचेंगे कि क्या ऐसा होता है। इनके बहाने होते हैं कि गांजा तो महादेव का प्रसाद होता है, गांजा बिल्कुल हानिकारक नहीं होता, कैंसर से बचने के लिए रामबाण होता है, परेशानी दूर करता है और शांति में सहायक होता है, साथ ही रचनात्मक बनने में मददगार भी होता है गांजा। गांजे की बढ़ती पहुंच एक बहुत ही चिंताजनक बात है, खासतौर पर जिस तरह से युवाओं में लोकप्रिय माल यानी गांजे ने अपने तेजी से पांव देश में फैलाए हैं। इसी तरह से एक दूसरा नशा है जिसका नाम है अफीम। अफीम एक नशीली राल है जो अफीम पोपियों से निर्मित होती है। अफीम का उपयोग और उत्पादन हजारों वर्षों से किया जा रहा है। जो लोग अफीम के आदी हो जाते हैं वे सुस्त, आलसी और नींद में भी हो सकते हैं, ऐसा उनको देखने पर लगेगा। अफीम अपने आप में एक बहुत ही हानिकारक और नशे की लत सामग्री है। कई अन्य प्रकार की अवैध दवाओं में भी अफीम आती है। आपने अक्सर अखबारों में, न्यूज चैनल में देखा होगा कि अफीम की खेती करते हुए लोग पकड़े गए। अफीम का पौधा लगभग 3 से 4 फीट का होता है और इसके फल अनार के जैसे होते हैं और स्वाद में ये कड़वा भी होता है। स्वभाव से अफीम गर्म प्रकृति की होती है। अफीम में 12% तक मार्फिन पाई जाती है, जिसको प्रोसेस करके हेरोइन एक प्रकार का मादक पदार्थ तैयार होता है जिसका नाम है हेरोइन। वह भी अफीम से ही तैयार होता है। ऐसा एक ड्रग तैयार किया जाता है। अफीम एक नशीली राल है जो पौधे से निकलने वाले दूध को सुखाने से बनती है, जिसके सेवन से नशा होता है और तेज नींद आती है। अफीम या ओपियम को दवा के रूप में बहुत पहले से उपयोग किया जाता था और इसकी बड़ी लोकप्रियता थी।
गांजा, अफीम, हेरोइन लेने वाले नशे के आदि को अगर नशा नहीं मिले तो उसके शरीर में बहुत ज़्यादा कमजोरी होने लगती है। नशा नहीं मिलने पर नशे के आदि के शरीर में कंपन होने लगता है, उसका ब्लड प्रेशर बढ़ने लगता है और पसीने के साथ-साथ घबराहट होने लगती है। इसलिए मेरा आपसे अनुरोध है कि किसी भी प्रकार का नशा ना करें। नशा किसी भी समाज की उन्नति में बहुत बड़ी बाधा माना जाता है। नशीले पदार्थों के उत्पादन, बिक्री और तस्करी पूरी तरह से प्रतिबंधित है और इसे रोकने के लिए सरकार ने अनेक कानून बनाए हैं। इसके बावजूद नशीले पदार्थों की उपलब्धता और मौजूदगी पर पूरी तरह से अंकुश नहीं लग पाया है और ऐसा लग भी नहीं रहा है कि अंकुश लग जाएगा। वर्तमान सरकार से नशे पर पूरी तरह से रोक लगाई जाए, ये हमारे पूरे सरल भारत की विनती है। हमारे समाज को, व्यक्ति को, पूरे परिवार को, पूरे आने वाली पीढ़ी को यह नशा बर्बाद कर देता है। हमारे समाज को ऐसी चीजों की जरूरत नहीं है जिससे हमारा आने वाला भविष्य खराब हो जाए। मिलेंगे फिर एक ऐसे ही नए विषय और जानकारी भरे विषय को लेकर। आशा करता हूं आपको यह विषय पसंद आया होगा। यह स्क्रिप्ट आपके लिए तैयार की विनय नामदेव ने। दीजिए मुझे मनीष पांडे को इजाजत। नमस्कार।